देखिए आज हम एक बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी आपके लिए फिर से लेकर आए हैं और इसमें अगर आप देखें, देखिए मेन चीज़ होती है किसी भी कंपनी में शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो देखिए पिछहत्तर परसेंट जो है प्रमोटर्स के पास है, एफआईआई के पास लगभग चौदह परसेंट है और डीआईआई के पास भी बहुत छोटी सी एक होल्डिंग है बनी हुई। साथ ही साथ पब्लिक के पास भी देखिए ग्यारह पॉइंट तैंतीस परसेंट की होल्डिंग बनी हुई है। और देखिए बात करें अगर इसके रिजर्व और कर्जे की, तो कंपनी के पास कभी जहां माइनस में रिजर्व होते थे, माइनस के तेरह करोड़, माइनस के बीस करोड़, वहां अब हो गए हैं बारह सौ तैंतालीस करोड़ के रिजर्व, बहुत शानदार हैं। और कर्जा देखिए जो कभी दो सौ करोड़ का हुआ करता था, दो सौ पाँच करोड़ का, वो घटकर हो गया है अब सिर्फ छब्बीस करोड़ का रह गया है। यानी कि कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। तो दोस्तों जानेंगे कौन सी कंपनी है, ये क्या करती है, लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको यहाँ पर मिलती रहती हैं। अब पहले देख लेते हैं देखिए कंपनी का ट्रेडिंग वॉल्यूम और डिलीवरी परसेंटेज, क्योंकि अगर डिलीवरी परसेंटेज अच्छा होता है तो एक चांस होता है कि कंपनी जो है अब अच्छा करने वाली है, शेयर प्राइस बढ़ने वाला है। तो देख लेते हैं देखिए, तो देखिए यहाँ पर कंपनी में जो वॉल्यूम ट्रेड हो रहा है वो एक महीने का एवरेज है तीस हज़ार का और छिहत्तर परसेंट की इसमें जो है डिलीवरी उठाई जा रही है। अगर एक हफ्ते का देखें तो उनतीस हज़ार का है और इसमें भी पिचासी परसेंट की डिलीवरी, डिलीवरी देखिए कितनी शानदार उठाई जा रही है। अगर हम सिर्फ कल की बात करें तो मतलब बृहस्पतिवार की, तो यहाँ इक्कीस हज़ार का वॉल्यूम ट्रेड हुआ है और चौरासी परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। और बात करें शुक्रवार की, आज तो क्योंकि शनिवार है तो ये शुक्रवार तक का दे रखा, दे रखा है, तो शुक्रवार की अगर बात करें तो सत्तावन हज़ार वॉल्यूम ट्रेड हुआ था और इसमें से बयानवे पॉइंट टू सिक्स परसेंट की डिलीवरी उठाई गई थी। तो डिलीवरी देखिए बहुत शानदार डिलीवरी यहाँ पर उठाई जा रही है। कंपनी में देखिए स्ट्रेंथ और वीकनेस देखते हैं तो यहाँ आपको सोलह स्ट्रेंथ दिखाई देंगी और वीकनेस दिखाई देगी सिर्फ एक यहाँ पर। और अगर एमसी एसेंशियल देखें तो ये पिछहत्तर परसेंट पास होता है अपने फंडामेंटल्स में। देखिए अगर हम सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो शानदार है। इस साल देखिए पैंतीस परसेंट से सेल्स ग्रोथ बढ़ी है और प्रॉफिट ग्रोथ ग्यारह हज़ार आठ सौ बारह परसेंट, बहुत ही शानदार। कुछ अदर इनकम हुई है इसमें वैसे, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी है। देखिए पैंतीस परसेंट की अगर दस साल की भी बात करें हम तो नौ परसेंट की सेल्स ग्रोथ है, उनतालीस परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ है और बाईस परसेंट का सी ए जी आर है। और देखिए पाँच साल में भी बात करें तो उनहत्तर परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ और तीन साल में दो सौ परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ है। तो बहुत शानदार प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी दिखा रही है हमें। कंपनी के पेयर कंपैरिजन देखें तो देखिए ये जो है कंस्ट्रक्शन में काम करती हुई दिखाई देती है और कंपैरिजन में आते हैं इसके माइक्रोटेक डेवल और R V N L, rail Vikas, national standard. तो कुछ बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो इसके कंपैरिजन में आती हैं।
कंपनी का नाम देख लीजिए, कंपनी का नाम है एल्प्रो इंटरनेशनल लिमिटेड। बहत्तर रुपये का मात्र शेयर प्राइस है इसका। और यहाँ आप देखेंगे तो Alpro international limited engage in manufacturing surge arresters, construction and development of real estate properties, equity investment, third party and windmill operation. तो बहुत शानदार कंपनी काम करते हुए दिखाई देती है। कंस्ट्रक्शन में काम करती है, डेवलपमेंट में काम करती है, रियल एस्टेट में काम करती है, इक्विटी में इन्वेस्ट भी करती है। तो बहुत अच्छा कामकाज कंपनी का है इसका। एक सिर्फ 1232 करोड़ की छोटी सी कंपनी, करंट प्राइस आप बहत्तर का है देख सकते हैं, और बुक वैल्यू से नीचे अपने ट्रेड कर रहा है, चौहत्तर की बुक वैल्यू है। आर ओ ई थोड़ी सी कम ग्यारह दशमलव दो की और आर ओ सी चौदह की, लेकिन अब जो है कंपनी बहुत ही तेज़ी से ग्रो कर रही है। तो दोस्तों अगर वीडियो देखिए पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।